दोस्तों साथियों हम चले दे चले अपना दिल अपनी जान, ताकि जीता रहे अपना हिंदुस्तान। हम जिए हम मरे इस वतन के लिए, इस चमन के लिए, ताकि खिलते रहे गुल हमेशा यहाँ। दोस्तों साथियों,
दोस्तों से मिलो दोस्तों की तरह, दुश्मनों से मिलो दुश्मनों की तरह, जीना क्या मरना क्या बुज़दिलों की तरह, कह रहा ये वतन ये ज़मीन आसमां।
माओ ने अपने बेटे दिए नौजवान सोच कर और क्या, ताकि जीता रहे अपना हिंदुस्तान।
नमस्कार, मैं हूं शंकर विश्वकर्मा। आप देख रहे हैं todays statement. Pulwama हमले के बाद आज देश के हर व्यक्ति की जुबान पर एक ही सवाल है कि जवानों की शहादत का बदला कब लिया जाएगा, पाकिस्तान को मुंहतोड़ जवाब कब दिया जाएगा। ऐसे में आज सिविल पुलिस कर्मियों की पत्नियां हों या फिर सेना की, सब इस इंतजार में हैं कि कब उन्हें सरकार या सेना के उस अधिकारियों से आदेश मिले बॉर्डर पे जाने का। वो खुशी खुशी अपने पतियों और बेटों को भेजेंगी ताकि वह जाकर आतंकवादियों और पाकिस्तान के कायर सैनिकों को सबक सिखा सकें। हमारे संवाददाता अली मेहदी ने ऐसे ही कुछ वीरांगनाओं से बात की। एक बार आप भी सुनिए क्या कहती हैं जवानों की पत्नियां।
मेरा ये कहना है कि देश को इसके लिए कठोर से कठोर कदम उठाने चाहिए और अपने जित जो भी आतंकवादी हैं उनके लिए कठोर कदम देश को उठाना चाहिए, केंद्र सरकार।
आपके पति आपके पति भी फोर्स में हैं, पुलिस में। अगर कल ऑर्डर आता है आपके पति को जाना पड़े तो आप क्या कहेंगी?
मैं उनको भेजने के लिए तैयार हूँ।
आप चाहती हैं कि आतंकियों को कड़ा सबक मिले?
हाँ जी, उन्हें कड़ी से कड़ी सज़ा दी जाए।
आप लोग
अब ये हम यही सोचते हैं कि उनका बुरा से बुरा किया जाए, बदला लिया जाए।
किससे बदला लिया?
उनसे ही, आतंकवादियों से ही उनका इतना बुरा करा जा सके उतना बुरा किया जाए।
अगर कल बुलावा आता है कि आपके पति के लिए कि बॉर्डर पर जाएंगे और सरहद पर उनसे बदला लेने में अपना योगदान देंगे, तो आपका क्या कहना है? आप भेज दोगे उन लोगों?
खुशी खुशी भेजेंगे।
वो जिस जो उन्होंने करा है उससे उनकी उससे दो गुनी दुर्गति करनी चाहिए, उनसे बदला लेना चाहिए। जिस माँ जिन माता बहन पे, जिन किसी का बेटा किसी का भाई उन पे गुजर रही है, वो तो जाने ही जाने, और जो हम लोगों को भी लग रही है दूर से ही, बस पूछो मत।
वो तो वही जानते हैं।
अच्छा, कल अगर बुलावा आता है आपके बेटे हो या पति को सरहद पे जाना पड़े, तब आपका रिएक्शन क्या होगा?
बिल्कुल रिएक्शन यही होगा जी, खुशी खुशी भेजेंगे और जाना पड़ेगा देश के लिए। और जो हम लोगों की भी ज़रूरत पड़ी तो शायद हम लोग भी चल दें।
मेरा यही कहना है कि जो बेचारे परेशान हैं उनकी परेशानी देखी जाए और जो देश में बैठे गद्दार हैं उनको निकाल के बिल्कुल बाहर कर दिया जाए। सज़ा ऐसी दी जाए कि उनको बाहर कर दिया जाए, बिल्कुल रहने ना दिया जाए यहाँ। कोई माँ, कोई बहन, कोई बेटी इस तरह से तड़प रहे हैं, उनकी तड़प देखो जाके किस तरह से तड़प रहे हैं। और जो मोदी जी कर रहे हैं बहुत अच्छा कर रहे हैं।
अच्छा, मैं ये पूछना चाहता हूँ, कल अगर बुलावा आता है फोर्स से आपके पति के लिए कि बॉर्डर पे भेजा जाएगा, तो आप क्या कहेंगी, क्या कहना है उस बारे में?
जी, मैं बिल्कुल खुशी खुशी भेज दूँगी अपने पति को।
pulgama हमले के बाद आज पूरे देश में गम और गुस्सा है। हर हिंदुस्तानी की रगों में दौड़ने वाला खून उबाल मार रहा है, बाहें फड़फड़ा रही हैं। आज देश में ऐसा माहौल है कि अगर आदेश मिल जाए तो हर इंसान उस लड़ाई में कूद पड़ेगा जिसके जरिए आतंकवादियों का सफाया होना है।